नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel easy clear exam में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूं भारत के बारे में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी। प्रत्येक Competitive exams में भारत से संबंधित कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम भारत के बारे में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल करेंगे, साथ में मैं आपको प्रश्नों के बारे में विस्तार पूर्वक जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो को, और यदि आप मेरे YouTube channel पर नए हैं तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, वीडियो अंत तक बने रहिएगा, वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, आज के वीडियो का पहला प्रश्न है, भारत की राजधानी का क्या नाम है? सबसे पहले हमारे प्यारे भारत देश हिंदुस्तान या फिर आर्यावर्त या फिर जम्बूद्वीप कहें, भारत की चार नाम हैं दोस्तों। और भारत की राजधानी के बारे में जानना बहुत आवश्यक है। भारत की राजधानी है वर्तमान में नई दिल्ली। 1911 में दोस्तों अंग्रेजों ने भारत की राजधानी को कलकत्ता से नई दिल्ली स्थानांतरित किया था। 1911 के पहले भारत की राजधानी कलकत्ता थी। दोस्तों, भारत में कुल कितने राज्य हैं? हमारे प्यारे भारत देश में कुल कितने राज्य हैं? हमारे भारत को राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित किया गया है और हमारे भारत देश में वर्तमान में कुल 28 राज्य हैं। दोस्तों, सबसे नया राज्य 2014 में तेलंगाना को बनाया गया था और तेलंगाना को किस प्रदेश से विभाजित करके दोस्तों, आंध्र प्रदेश से विभाजित करके तेलंगाना को 28वें राज्य के रूप में नया राज्य बनाया गया था। जब भारत को आज़ादी मिली थी तो उस समय भारत में कुल कितने 14 राज्य थे। भारत में कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? दोस्तों, भारत में कुल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? वर्तमान में दोस्तों भारत में कुल 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। उनके नाम हैं कश्मीर, लद्दाख, चंडीगढ़, दमन और दीव, लक्षद्वीप, पौंडीचेरी और अंडमान निकोबार द्वीप समूह। इनके नाम आप याद रखिएगा। भारत के कुल 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं और कुल 28 राज्य हैं। तो दोस्तों, भारत को, संपूर्ण भारत को 8 केंद्र शासित प्रदेशों में और 8 राज्यों में विभाजित किया गया है। राज्य जो हैं वहाँ पर राज्य सरकारें वहाँ का प्रशासन देखती हैं और केंद्र शासित प्रदेश हैं उनको केंद्र के अंतर्गत आते हैं। दोस्तों, भारत को अंग्रेजों से आज़ादी कब मिली थी? भारत को अंग्रेजों से आज़ादी कब मिली थी? यानी हमारे प्यारा भारत देश को अंग्रेजों से आज़ादी 15 अगस्त 1947 को मिली थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, very very most important question है, बहुत ज़्यादा बार यह क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछा गया है।
भारत का सबसे बड़ा राज्य किसकी जनसंख्या की दृष्टि से? भारत का कौन सा राज्य है जिसमें भारत की सर्वाधिक जनसंख्या निवास करती है? तो वह है दोस्तों उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ, जिसको नवाबों का शहर कहा जाता है। अगला प्रश्न है भारत का सबसे बड़ा राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से। दोस्तों भारत में कुल कितने 28 राज्य हैं। उन 28 राज्यों में से जो सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से वह है राजस्थान, जहां पर भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान भी है जिसको थार रेगिस्तान कहा जाता है। और दोस्तों राजस्थान जो है उसकी राजधानी है जयपुर, जिसको पिंक सिटी या गुलाबी शहर भी कहते हैं। भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? दोस्तों भारत की सबसे लंबी नदी है गंगा नदी, जो कि हिमालय पर्वत से निकल करके भारत के पांच राज्यों में प्रवाहित होती है और अंत में वह बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। और दोस्तों इस पूरे रास्ते में वह पांच राज्यों में कुल 2525 किलोमीटर की दूरी तय करती है। भारत के मध्य से गुजरने वाली काल्पनिक रेखा, दोस्तों भारत के मध्य से कर्क रेखा गुजरती है और कर्क रेखा दोस्तों भूमध्य रेखा के उत्तर में साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा को कर्क रेखा कहा जाता है। किसको? भूमध्य रेखा के उत्तर में जो साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा है उसको कर्क रेखा कहा जाता है, जो भारत के आठ राज्यों से होकर के गुजरती है। आप ध्यान रखिएगा, भारत के मध्य से कर्क रेखा गुजरती है। और दोस्तों इसमें कौन से आठ राज्य आते हैं इनको भी आप याद रखिएगा। पहला राज्य है दोस्तों गुजरात, दूसरा है राजस्थान, तीसरा है मध्य प्रदेश, चौथा है छत्तीसगढ़, पांचवा है दोस्तों पश्चिम बंगाल, छठवां है झारखंड, सातवां है त्रिपुरा और आठवां है मिजोरम। भारत के कुल आठ राज्यों से होकर के कौन सी कर्क रेखा गुजरती है और लगभग भारत के मध्य से यह कर्क रेखा गुजरती है। इसको आप याद रखिए, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा को कर्क रेखा कहा जाता है। भारत किस महाद्वीप में स्थित है? दोस्तों हमारे प्यारे भारत देश की जो स्थिति है वह पूर्वी गोलार्ध में और पूर्वी गोलार्ध में और एशिया महाद्वीप में स्थिति है। और दोस्तों एशिया महाद्वीप में भी भारत दक्षिण एशिया महाद्वीप का देश है। दोस्तों हमारी पृथ्वी को कुल सात बड़े भूखंडों में विभाजित किया गया है, उन्हीं को महाद्वीप कहा जाता है। उनके नाम है दोस्तों उत्तरी अमेरिका महाद्वीप, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप, उसके साथ अफ्रीका महाद्वीप, यूरोप महाद्वीप, एशिया महाद्वीप, अंटार्कटिका महाद्वीप और ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। कुल सात महाद्वीप।
अगला प्रश्न है, भारत के दक्षिण में कौन सा महासागर है? दोस्तों भारत के दक्षिण में हिंद महासागर है। भारत के दक्षिण में हिंद महासागर है। हमारी पृथ्वी का एकमात्र महासागर जिसका नाम किसी देश पर पड़ा है वह है हिंद महासागर। भारत का गणतंत्र दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों प्रतिवर्ष हम 26 जनवरी को रिपब्लिक डे मनाते हैं। भारत का आकार कैसा है? दोस्तों कई बार एग्जाम्स में क्या क्वेश्चन आया हुआ है। दोस्तों यदि आप मैप को देखेंगे, भारत के मैप को देखेंगे तो इसमें देखेंगे आप भारत का आकार कैसा है, चतुष्कोणीय है। दोस्तों अगला प्रश्न है, भारत की राष्ट्रीय मुद्रा कौन सी है? भारत की नेशनल करेंसी कौन सी है? दोस्तों हमारे प्यारे भारत की जो राष्ट्रीय मुद्रा है वह है रुपया। रुपये का चिन्ह भी आप दोस्तों याद रखिएगा, कई बार पूछा जाता है। भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है? हमारे प्यारे भारत ने कौन सी अर्थव्यवस्था अपनाई है? दोस्तों विश्व में कुल चार प्रकार की अर्थव्यवस्थाएं प्रचलन में हैं। बाजार अर्थव्यवस्था, गैर बाजार अर्थव्यवस्था और पूंजीवादी अर्थव्यवस्था और मिश्रित अर्थव्यवस्था। दोस्तों भारत एक मिश्रित अर्थव्यवस्था वाला देश है जहां पर निजी और सरकारी दोनों संस्थाएं आपस में मिलकर भारत के लिए कार्य करती हैं। भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान पुरस्कार, हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड जो है भारत का दोस्तों कौन सा है? तो दोस्तों भारत रत्न भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान पुरस्कार है। और दोस्तों भारत के राष्ट्रपति के द्वारा भारत रत्न भारत के किसी भी व्यक्ति को उसकी असाधारण प्रतिभा के लिए दिया जाता है। तो दोस्तों आप याद रखिएगा, भारत का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान पुरस्कार है, इसमें आप इस नागरिक शब्द को याद रखिएगा, सर्वोच्च नागरिक सम्मान पुरस्कार है भारत रत्न, जो कि भारत के राष्ट्रपति प्रदान करते हैं। भारत का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार, दोस्तों सर्वोच्च नागरिक सम्मान पुरस्कार और सर्वोच्च वीरता पुरस्कार में आप ध्यान रखिएगा बहुत अंतर है। भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान पुरस्कार है भारत रत्न और सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है परमवीर चक्र। भारत का स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों हमारा प्यारा भारत देश 15 अगस्त 1947 को अंग्रेजों से आज़ाद हुआ था। इसी वजह से प्रतिवर्ष 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस यानी इंडिपेंडेंस डे हम मनाते हैं। स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? First prime minister of India. Bharat के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? दोस्तों पंडित जवाहरलाल नेहरू। दोस्तों भारत के एकमात्र प्रधानमंत्री जो लगातार तीन बार भारत के निर्वाचित प्रधानमंत्री थे वह हैं दोस्तों पंडित जवाहरलाल नेहरू। और भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू हैं। Very very most important question है। अगला प्रश्न है, भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? First president of India. दोस्तों भारत के फर्स्ट प्रेसिडेंट थे, पहले राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। दोस्तों, आज़ादी के पहले भारत में संविधान सभा का गठन हुआ था, जिसका मुख्य कार्य था भारत के लिए संविधान का निर्माण करना। और very very most important point मैं आपको बता रहा हूं कि उस संविधान सभा के जो अध्यक्ष थे, स्थायी अध्यक्ष, वह भी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। इनको दोस्तों देश रत्न भी कहा जाता है। भारत का राष्ट्रगान, भारत का national anthem, national anthem Bharat का कौन सा है? दोस्तों भारत का राष्ट्रगान है जनगण मन। जनगण मन भारत का राष्ट्रगान है। और भारत के राष्ट्रगान की जो रचना है वह रविंद्रनाथ टैगोर ने किया था। रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत के राष्ट्रगान की रचना किया और रविंद्रनाथ टैगोर दोस्तों भारत के पहले नोबेल पुरस्कार विजेता भी थे। भारत के राष्ट्रगान को दोस्तों बावन सेकंड के भीतर गाया जाता है, तो गायन समय भी आप याद रखिए बावन सेकंड। भारत का राष्ट्रीय गीत, नेशनल सॉन्ग, भारत का नेशनल सॉन्ग कौन सा है? तो दोस्तों वंदे मातरम भारत का राष्ट्रीय गीत है। आप राष्ट्रीय गीत और राष्ट्रगान में कंफ्यूज मत होइए, नेशनल एंथम और नेशनल सॉन्ग। राष्ट्रीय गीत की रचना बंकिम चंद्र चटर्जी ने किया था और दोस्तों इस राष्ट्रीय गीत की रचना उन्होंने अपने उपन्यास आनंद मठ में किया था, तो इसको आप याद रखिए, भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम। Bharat me kitne समुद्र तटीय राज्य हैं? दोस्तों भारत के कुल कितने राज्य हैं जिनकी जो सीमा है वह समुद्र तट से मिलती है? तो दोस्तों भारत के कुल नौ राज्य हैं, उनके नाम भी आप याद रखिएगा। पहला है गुजरात, दूसरा है महाराष्ट्र, तीसरा राज्य है दोस्तों गोवा, चौथा राज्य है कर्नाटक, पांचवा राज्य है केरल, छठवां है तमिलनाडु, सातवां है आंध्र प्रदेश, आठवां है उड़ीसा और नौवां राज्य है पश्चिम बंगाल। भारत के कुल नौ राज्य हैं जिनकी सीमा समुद्र तट से मिलती है। दोस्तों भारत में पहली जनगणना कब हुई थी? भारत में फर्स्ट सेंसस दोस्तों कब हुई थी? अंग्रेजों के शासनकाल में दोस्तों भारत की पहली जनगणना अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में हुई थी। और दोस्तों यह तत्कालीन भारत के वायसराय लॉर्ड मेयो के द्वारा करवाई गई थी। दोस्तों अठारह सौ बहत्तर के पश्चात भारत में जो जनगणना है वह दोबारा अठारह सौ इक्यासी में हुई थी। उसके पश्चात दोस्तों प्रति दस वर्ष में भारत की जनगणना होती है। और दोस्तों भारत में जो जनगणना है वह केंद्र सरकार के द्वारा कराई जाती है और केंद्र सरकार के गृह मंत्रालय के द्वारा कराई जाती है। इसको भी आप याद रखिएगा, very very most important point है कि भारत की जनगणना, पहली जनगणना 1872 में, दसवीं जनगणना 1881 में लॉर्ड मेयो ने करवाई थी और उसके पश्चात दोस्तों यह केंद्र सरकार और केंद्र सरकार के अधीन गृह मंत्रालय के द्वारा जनगणना कराई जाती है। भारत का जनसंख्या घनत्व कितना है दोस्तों? वर्तमान में भारत का जनसंख्या घनत्व 943 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। भारत में किस राज्य में सबसे ज़्यादा साक्षरता दर है? सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट किस राज्य की है दोस्तों? केरल। तो ऑप्शन बी इस प्रश्न का सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारत के पहले नोबेल पुरस्कार विजेता कौन है? भारत में किस व्यक्ति को सबसे पहले नोबेल पुरस्कार मिला था दोस्तों? वह हैं रविंद्रनाथ टैगोर। इनकी साहित्यिक कृति गीतांजलि के लिए इनको 1913 में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा अगर अवार्ड आपसे पूछा जाए तो वह है नोबेल पुरस्कार, और एशिया का सबसे बड़ा अवार्ड है दोस्तों रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, और भारत का सबसे बड़ा अवार्ड है भारत रत्न। नोबेल पुरस्कार विजेता कौन थे सबसे पहले? भारत के रविंद्रनाथ टैगोर। उनको आप याद रखिएगा, जिन्होंने भारत के राष्ट्रगान जनगण मन की भी रचना किया था। भारत की पहली महिला नोबेल पुरस्कार विजेता कौन थी दोस्तों? मदर टेरेसा, जिनको शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। दोस्तों भारत में पहली बार रेल कब चलाई गई थी? आपने कई बार ट्रेन का सफ़र किया होगा। तो दोस्तों भारत में सबसे पहली बार अठारह सौ तिरपन में मुंबई और थाने के बीच में लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में पहली बार रेल चलाई गई थी। भारत के उत्तर में भारत का कौन से पड़ोसी देश हैं? दोस्तों भारत के पड़ोसी देशों के बारे में आपको जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत के उत्तर में भूटान जिसकी राजधानी है थिम्पू, चीन जिसकी राजधानी है बीजिंग और नेपाल जिसकी राजधानी है काठमांडू। यह तीनों ही भारत के उत्तर में स्थित देश हैं। इनके नाम आप याद रखिए। भारत के उत्तर में कौन-कौन से देश हैं? चीन, नेपाल और भूटान। इनकी राजधानियां भी एग्जाम्स में कई बार पूछी गई हैं। इस वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। भारत का पहला मुस्लिम वंश कौन सा था? दोस्तों भारत में भारत में जो पहला मुस्लिम वंश था वह था गुलाम वंश, जिसकी स्थापना 1206 ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक ने किया था। तो अगला प्रश्न है, भारत का पहला मुस्लिम शासक कौन था? तो दोस्तों पिछले ही क्वेश्चन में मैंने आपको बताया कि भारत में मुस्लिम वंश की स्थापना 1206 ईस्वी में हुई और किसके द्वारा इसकी स्थापना की गई? कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। अगला प्रश्न है, भारत की पहली महिला शासक कौन थी? दोस्तों, भारत की पहली महिला शासक थी रजिया सुल्तान। और दोस्तों, यह भी गुलाम वंश की शासक थी, जो कि 1236 ईस्वी में भारत की ये महिला शासक बनी थी। भारत का क्षेत्रफल में विश्व में स्थान। दोस्तों, भारत का क्षेत्रफल वर्तमान में बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है और विश्व में अगर भारत का क्षेत्रफल के दृष्टि से स्थान देखा जाए तो वर्तमान में सातवां स्थान है। दोस्तों, विश्व में सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला देश है दोस्तों कौन सा? रूस। रूस विश्व का सबसे बड़ा क्षेत्रफल वाला देश है, इसको भी आप याद रखिए, एग्जाम्स में पूछा गया और भारत का स्थान है सातवां। अगला प्रश्न है, भारत के पूर्व में कौन सा पड़ोसी देश है? दोस्तों, इसके पहले मैंने आपको बताया था कि भारत के उत्तर में चीन, नेपाल और भूटान है और भारत के पूर्व में कौन से देश हैं? म्यांमार और बांग्लादेश। इन दोनों के नाम याद रखिएगा। भारत का जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में स्थान। दोस्तों, जनसंख्या की दृष्टि से भारत विश्व में सबसे पहले नंबर का देश है और भारत में जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य है उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा राज्य जनसंख्या की दृष्टि से। दोस्तों, इसके पहले ही क्वेश्चन में मैंने आपको बताया, जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है उत्तर प्रदेश और लगभग 17% विश्व की कुल, कुल पॉपुलेशन का भारत में निवास करती है पॉपुलेशन। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत का राष्ट्रीय फूल, नेशनल फ्लावर कौन सा है भारत का? दोस्तों आप याद रखिएगा, कमल का फूल भारत का राष्ट्रीय फूल है। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय फल, national fruit of India, Bharat का राष्ट्रीय फल कौन सा है दोस्तों? आम। दोस्तों मैग्नीफेरा इंडिका इसका वैज्ञानिक नाम है, इसको फलों का राजा भी कहा जाता है। भारत में कांग्रेस पार्टी की स्थापना कब हुई थी? दोस्तों भारत में 1885 ईस्वी में कांग्रेस पार्टी की स्थापना हुई थी और यह जो कांग्रेस पार्टी की स्थापना है यह ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी, इसको भी आप याद रखिएगा। इसके पहले जो अध्यक्ष थे वह थे डब्ल्यू सी बनर्जी। भारत का केंद्रीय बैंक, सेंट्रल बैंक भारत का कौन सा है, या फिर इसको सरकार का बैंक भी कहा जाता है? तो दोस्तों भारतीय रिजर्व बैंक या फिर आरबीआई या फिर reserve bank of India Bharat का केंद्रीय बैंक है, जिसको सरकार का बैंक भी कहा जाता है।
भारत में बैंकों का जो रेगुलेशन है वह भारत का केंद्रीय बैंक यानी आरबीआई ही करता है। इसको सेंट्रल बैंक भी कहते हैं। इसका मुख्यालय मुंबई में है। दोस्तों अगला प्रश्न है, भारत की संसद कहाँ पर है? भारत की पार्लियामेंट कहाँ पर है? दोस्तों पिछले वर्ष 2023 में, मई 2023 में ही भारत की नई संसद का उद्घाटन किया गया था। आपने कई बार न्यूज़ चैनल्स में इसको देखा होगा। तो दोस्तों भारत की जो वर्तमान में जो नई संसद है वह कहाँ पर है? नई दिल्ली में। नई दिल्ली भारत की राजधानी है। दोस्तों भारत की संसद को लोकतंत्र का मंदिर भी कहा जाता है, यानी कि जो पार्लियामेंट है वह लोकतंत्र का मंदिर भी है। और दोस्तों जो विभिन्न अधिनियम पारित किए जाते हैं वह कहाँ पारित किए जाते हैं? भारत की संसद में। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं दोस्तों आपको बताने वाला हूँ भारत की संसद के बारे में। जैसे कि इसको लोकतंत्र का मंदिर भी कहा जाता है और भारत की संसद के अंग हैं लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। इसका कारण यह है कि कोई भी जब अधिनियम यानी कानून बनता है तो वह तीनों स्थितियों से गुजरता है, लोकसभा, राज्यसभा और उसके पास पश्चात भारत के राष्ट्रपति उसमें हस्ताक्षर करते हैं, तब वह जो अधिनियम, वह जो विधेयक है वह अधिनियम बनता है। इसीलिए संसद के अंग हैं लोकसभा, राज्यसभा और भारत के राष्ट्रपति। अगला प्रश्न है, भारत का सर्वोच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? दोस्तों भारत में जो न्यायिक प्रणाली है वह अमेरिका से ली गई है, एकीकृत न्याय प्रणाली अपनाई गई है। और भारत का जो सर्वोच्च न्यायालय है वह है कहाँ पर? नई दिल्ली में। एकीकृत न्याय प्रणाली के अंतर्गत सबसे निचले स्तर पर अधीनस्थ या जिला न्यायालय हैं, उसके ऊपर दोस्तों उच्च न्यायालय राज्यों में है, उसके पश्चात सर्वोच्च न्यायालय सेंटर में। भारत की आर्थिक राजधानी किसे कहते हैं दोस्तों? मुंबई। मुंबई को भारत की आर्थिक राजधानी कहा जाता है और यह महाराष्ट्र राज्य की भी राजधानी है। दोस्तों भारत की खोज किसने किया था? तो वास्को डिगामा ने भारत की खोज किया था। पुर्तगाली नाविक थे जो केप ऑफ गुड को पार करके भारत के समुद्र तट कालीकट पहुंचे थे। भारत में अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ लगाई थी? दोस्तों 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी और उसी ईस्ट इंडिया कंपनी ने सबसे पहली फैक्ट्री सूरत में स्थापित किया था। भारत का संविधान कब लागू हुआ था? भारत का कॉन्स्टिट्यूशन कब लागू हुआ था? दोस्तों संविधान सभा में एक प्रारूप समिति थी जिसका मुख्य कार्य था भारत के लिए संविधान का निर्माण करना, और इस भारत की संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर।
दोस्तों, भारत का संविधान दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन में बनकर के तैयार हुआ था। इस संविधान के निर्माण में लगभग साठ देशों के संविधानों का अवलोकन किया गया था और भारत के लिए जो भी चीज़ें उपयुक्त थी विभिन्न देशों से वह भारत के संविधान में संकलित की गई थी। दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का समय लगा। साठ देशों के संविधानों का अवलोकन किया गया और लगभग चौंसठ लाख रुपए का खर्च आया था इस भारत के संविधान के निर्माण में। और उसके पश्चात 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को इसको भारत में लागू किया गया था। Very very most important question है दोस्तों, मैंने आपको बताया इसमें विस्तार पूर्वक भारत के संविधान का जनक किसको कहा जाता है। दोस्तों, प्रारूप समिति जिसका मुख्य कार्य था संविधान का निर्माण करना, उसके अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और इसीलिए भारत के संविधान का जनक भी इनको डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को ही कहा जाता है। दोस्तों, आज़ादी के पश्चात भारत में पहले आम चुनाव कब हुए थे? उन्नीस सौ बावन में। उन्नीस सौ बावन में पहले भारत में लोकसभा या फिर आम चुनाव हुए थे। भारत का संविधान दिवस कब मनाया जाता है? भारत का कॉन्स्टिट्यूशन डे, संविधान दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों, भारत का जो संविधान है वह 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था, इसीलिए प्रतिवर्ष 26 नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है। भारत के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन थे? Chief justice of India, first chief justice of India कौन थे दोस्तों? H J Kania. H J Kania Bharat के पहले सीजेआई थे। भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी? दोस्तों, स्वतंत्रता के पश्चात भारत के पहले प्रधानमंत्री थे पंडित जवाहरलाल नेहरू और स्वतंत्र भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री थी indira gandhi. और वर्तमान तक दोस्तों भारत में एक ही महिला प्रधानमंत्री चुनी गई हैं, वह हैं indira gandhi. indira gandhi दोस्तों भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की सुपुत्री थी। तो भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री indira gandhi थी, इसको याद रखिए। भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी दोस्तों? प्रतिभा पाटिल। प्रतिभा पाटिल भारत की पहली महिला राष्ट्रपति थी दोस्तों, जिनका कार्यकाल 2002 से 2007 तक था। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत की उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई कितनी है? भारत की उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई कितनी है, इसको आप याद रखिएगा। भारत की उत्तर से दक्षिण तक की जो लंबाई है दोस्तों वह है 3214 किलोमीटर। भारत का पूर्व से पश्चिम तक का विस्तार कितना है दोस्तों? 2933 किलोमीटर। इन दोनों को आप याद रखिएगा दोस्तों, पूर्व से पश्चिम 2933 किलोमीटर और उत्तर से दक्षिण दोस्तों 3214 किलोमीटर तक भारत का विस्तार है। भारत की पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष।
दोस्तों, संसद के तीन अंग हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। लोकसभा जो है वह निम्न सदन होता है और दोस्तों इसमें प्रतिवर्ष आम चुनाव के पश्चात सदस्य चुन करके लोकसभा में जाते हैं, जो साधारण बहुमत के आधार पर लोकसभा अध्यक्ष का निर्वाचन करते हैं। और भारत की जो पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष थी वह थी कौन? मीरा कुमार। भारत की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? दोस्तों सुचेता कृपलानी, जो कि उत्तर प्रदेश राज्य के लिए सबसे पहली महिला मुख्यमंत्री चुनी गई थी। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? दोस्तों भारत की सबसे पहली महिला राज्यपाल थी सरोजिनी नायडू, और यह भी स्वतंत्रता के पश्चात भारत की सबसे बड़े राज्य उत्तर प्रदेश के लिए राज्यपाल नियुक्त हुई थी। इनको दोस्तों भारत कोकिला के नाम से भी जाना जाता है। भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? दोस्तों आप भारत के पश्चिम, उत्तर, दक्षिण चारों जो सबसे बिंदु हैं उनको याद रखिएगा। भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु है इंदिरा पॉइंट। भारत में आंतरिक आपातकाल कब लगाया गया था? दोस्तों indira gandhi की सरकार के द्वारा भारत में पहली बार आंतरिक आपातकाल 26 जून 1975 को लगाया गया था। और दोस्तों यह इंदिरा जो भारत की प्रधानमंत्री थी indira gandhi, उनके कार्यकाल के दौरान भारत में दो वर्षों के लिए आंतरिक आपातकाल लगाया गया था। दोस्तों भारत के संविधान के भाग 18 में अनुच्छेद तीन सौ बावन में किसी विपरीत स्थिति से निपटने के लिए भारत के राष्ट्रपति के द्वारा आंतरिक आपातकाल लगाया जा सकता है। और दोस्तों पहली बार आंतरिक आपातकाल 1975 से 1977 तक भारत में लगाया गया था। भारत और पाकिस्तान के बीच कारगिल युद्ध कब हुआ था? 1999 में। दोस्तों कारगिल दिवस मनाया जाता है दोस्तों कब? 26 जुलाई को, जिसको विजय दिवस के रूप में भी जानते हैं। भारत और चीन के मध्य अंतर्राष्ट्रीय रेखा है दोस्तों कौन सी? मैकमोहन रेखा। भारत और पाकिस्तान के बीच में रेड क्लिफ रेखा है और भारत और अफगानिस्तान के बीच में डूरंड रेखा। इनके नाम आप याद रखिएगा। Very very most important question है दोस्तों। मैं भारत के बारे में आपको बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दे रहा हूं, इसको आप नोट कर लीजिएगा। भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? डल झील, जो कि कहाँ पर है? श्रीनगर में है दोस्तों। भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कहाँ पर है? चिल्का झील। और दोस्तों यह एक समुद्र लैगून झील है जो कि भारत के समुद्र तटीय राज्य उड़ीसा में स्थित है और यह भारतीय नेवी का प्रशिक्षण संस्थान भी है दोस्तों। भारत में मुगल वंश की स्थापना कब हुई थी? दोस्तों भारत में सबसे पहला मुस्लिम वंश था गुलाम वंश, 1206 ईस्वी में स्थापित हुआ था। 1526 ईस्वी में भारत में मुगल वंश की स्थापना हुई थी और बाबर ने भारत में मुगल वंश की स्थापना किया था।
भारत का मसालों का बगीचा किसे कहा जाता है दोस्तों? भारत में मसालों का बगीचा किसे कहते हैं? केरल राज्य को। तो ऑप्शन डी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारत में स्थित विश्व का सातवां अजूबा कौन सा है? दोस्तों विश्व में सात अजूबे हैं, जिनमें से जो भारत में आगरा में स्थित ताजमहल है वह विश्व का सातवां अजूबा है। दोस्तों ताजमहल सफेद संगमरमर से बना हुआ है और दोस्तों मुगल शासक शाहजहां के द्वारा इस ताजमहल का निर्माण किया गया था। इसको भी आप याद रखिएगा, मुगल शासक शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण कराया था। विश्व का सातवां अजूबा है। भारत की सबसे ऊंची मूर्ति स्टैचू कौन सी है? तो दोस्तों स्टैचू ऑफ यूनिटी जो कि बड़ोदरा में है, गुजरात राज्य के बड़ोजा बड़ोदरा में है, भारत की सबसे ऊंची स्टैचू है और स्टैचू ऑफ यूनिटी कहा जाता है इसको। और यह किसकी मूर्ति है? भारत के पहले गृह मंत्री या फिर लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की यह स्टैचू है, भारत की सबसे ऊंची स्टैचू। इसको स्टैचू ऑफ यूनिटी भी कहा जाता है। भारत में दोस्तों महात्मा गांधी जी का पहला सत्याग्रह कौन सा था? पहला सत्याग्रह कौन सा था? चंपारण सत्याग्रह था दोस्तों। दोस्तों वकालत की पढ़ाई करने के पश्चात 1915 में दोस्तों महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस आए थे। उसके पश्चात उन्होंने भारत भ्रमण किया और जो सबसे पहला जो आंदोलन किया था वह चंपारण में किया था, अंग्रेजों की उस नीति के खिलाफ जिसमें उन्होंने जबरन वहां के किसानों को नील की खेती करवाते। भारत के पहले रक्षा मंत्री कौन थे? दोस्तों स्वतंत्रता के पश्चात भारत के पहले रक्षा मंत्री चुने गए थे सरदार बलदेव सिंह। अगला प्रश्न है, भारत का राष्ट्रीय पशु, भारत का जो नेशनल एनिमल है, भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है दोस्तों? भारत का राष्ट्रीय पशु है बाघ, जिसको वैज्ञानिक नाम है पैंथेरा टाइग्रिसिस। भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? नेशनल बर्ड भारत की कौन सी है दोस्तों? पीकॉक। मयूर जो है वह भारत का राष्ट्रीय पक्षी है और दोस्तों यह भारत के वन्य जीव संरक्षण के अंदर एक संरक्षित पक्षी है। भारत की अंतरिक्ष एजेंसी का क्या नाम है? भारत की जो स्पेस एजेंसी, दोस्तों भारत के बारे में मैं आपको ऐसे क्वेश्चन बता रहा हूं जो एग्जाम्स में बार-बार रिपीट होते हैं, इनको आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। दोस्तों भारत की अंतरिक्ष एजेंसी है नासा। भारत की अंतरिक्ष एजेंसी कौन सी है? नासा दोस्तों अमेरिका की है। भारत की अंतरिक्ष एजेंसी है ISRO, Indian space research organisation, जिसको भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान परिषद भी कहते हैं। भारत का सबसे बड़ा नदी द्वीप, दोस्तों भारत का सबसे बड़ा नदी द्वीप है माजुली नदी द्वीप, जो कि किस नदी पर है? ब्रह्मपुत्र नदी पर। इसको आप याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा बार एग्जाम से पूछा गया है दोस्तों।
भारत की मानक समय रेखा कहाँ से गुजरती है? दोस्तों भारत की सबसे पहले आपको जानना जरूरी है कि जो भारत की ये मानक समय रेखा है वह अंतर्राष्ट्रीय समय रेखा से साढ़े बयासी डिग्री पूर्व स्थित भारत की समय रेखा है। दोस्तों यह अंतर्राष्ट्रीय समय रेखा से कितना साढ़े पाँच घंटे आगे है और यह भारत की जो मानक समय रेखा गुजरती है मिर्जापुर से, कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। भारत का धान का कटोरा किसे कहा जाता है? जो राइस बॉल है दोस्तों, भारत का धान का कटोरा किस राज्य को कहते हैं? छत्तीसगढ़ को। छत्तीसगढ़ की राजधानी है रायपुर। छत्तीसगढ़ में लगभग 60 से 70 परसेंट जो कृषि होती है वह धान की कृषि होती है। भारत की राष्ट्रीय नदी कौन सी है दोस्तों? भारत की नेशनल रिवर कौन सी है? गंगा नदी। गंगा नदी दोस्तों भारत की सबसे लंबी नदी भी है, जो भारत में लगभग 2525 किलोमीटर इसका प्रवाह क्षेत्र है। भारत के पांच राज्यों से होकर के गुजरती है दोस्तों। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव यानी नेशनल एक्वेटिक एनिमल कौन सा है दोस्तों? डॉल्फिन। डॉल्फिन भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है। अगला प्रश्न है भारत का राष्ट्रीय चिन्ह, भारत का नेशनल सिंबल कौन सा है दोस्तों? भारत का राष्ट्रीय जो चिन्ह है वह है अशोक स्तंभ, सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ। और भारत का राष्ट्रीय वाक्य है सत्यमेव जयते। Bharat me kitne शास्त्रीय नृत्य हैं? दोस्तों भारत में कुल आठ शास्त्रीय नृत्य हैं, इसको आप याद रखिएगा। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। उन शास्त्रीय नृत्यों में वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं आपको नाम बता रहा हूँ, भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी दोस्तों, मोहिनीअट्टम, सत्रिया, आसामी, मणिपुरी। दोस्तों इनके आप याद रखिएगा। और कथक, ये भारत के शास्त्रीय नृत्य हैं, इनके नाम आप याद रखिएगा। बहुत ज़्यादा बार एग्जाम्स में यह पूछे गए हैं भारत के शास्त्रीय नृत्य के बारे में दोस्तों। अगला प्रश्न है भारत में सबसे पहले सूर्योदय, भारत में सबसे पहले सूर्योदय कहाँ पर होता है दोस्तों? अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश दोस्तों भारत के सबसे पूर्व में स्थित राज्य है। भारत में सबसे पहले सनराइज अरुणाचल प्रदेश में ही होता है। और दोस्तों अरुणाचल प्रदेश तीन देशों से घिरा है। अरुणाचल प्रदेश की जो सीमा है तीन राज्यों से मिलती है, चीन, म्यांमार और भूटान। भारत का सबसे नया राज्य कौन सा है? यानी भारत का सबसे सबसे लास्ट में जो अट्ठाईसवां राज्य है वह सबसे लास्ट में बनाया गया और वह है तेलंगाना। आंध्र प्रदेश को विभाजित करके 2014 में इसको बनाया गया था। भारत का क्षेत्रफल कितना है दोस्तों? भारत का एरिया कितना है दोस्तों? भारत का कुल बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर का एरिया है। और दोस्तों क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व में सातवां सबसे बड़ा देश है।
हमारी विश्व के कुल क्षेत्रफल का दोस्तों 2.4% जो भूमि है वह भारत के पास है और विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है क्षेत्रफल में। अगला प्रश्न है, भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? दोस्तों भारत की कुल स्थलीय जो सीमा है उसकी कुल लंबाई है दोस्तों 15,200 किलोमीटर। जिसको याद रखिएगा, एग्जाम में बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है। भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी? 15,200 किलोमीटर है। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? भारत का सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य है। दोस्तों भारत के कुल 9 ऐसे राज्य हैं जिनकी सीमा समुद्र तट से मिलती है और सबसे लंबी तटरेखा वाला जो राज्य है वह है दोस्तों गुजरात। गुजरात की राजधानी है गांधीनगर। भारत की समुद्र तटरेखा की लंबाई कितनी है? दोस्तों भारत की कुल समुद्र तटरेखा की लंबाई है दोस्तों 7,516 kilometre. Very very most important point मैं आपको दोस्तों बता रहा हूं, इनको याद रखिएगा। भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई है 15,200 किलोमीटर। भारत की समुद्र तटरेखा की लंबाई है 7,516 किलोमीटर। भारत का टेलीफोन कोड क्या है? आपने कई बार नंबर डायल किया होगा, मोबाइल पे किसी से बात किया होगा या फिर आपके पास कॉल होगा आया होगा, तो आपने देखा होगा कि सबसे पहले लिखा होगा है प्लस नाइन्टी वन, यह भारत का टेलीफोन कोड है। भारत की जलवायु किस प्रकार की है दोस्तों? तो दोस्तों भारत एक मानसूनी जलवायु वाला देश है। और दोस्तों यहीं पे आपको very very most important question बता रहा हूं दोस्तों, एग्जाम से पूछा जाता है कि भारत का सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? दोस्तों मासिनराम, जो कि कहाँ पर है? मेघालय में है। भारत और पाकिस्तान के मध्य अंतर्राष्ट्रीय रेखा कौन सी है? रेड क्लिफ रेखा। दोस्तों रेड क्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के मध्य रेखा है। भारत को श्रीलंका से अलग करने वाला, भारत को श्रीलंका से अलग करने वाला स्ट्रेट, तो दोस्तों भारत और श्रीलंका के बीच में क्या है? पाक स्ट्रेट है। स्ट्रेट दोस्तों क्या होता है? दो बड़े भूखंडों के बीच में एक जल क्षेत्र होता है जिसको स्टेट कहा जाता है या फिर जल डमरू मध्य कहा जाता है दोस्तों। तो दो बड़े भूखंडों के बीच में स्ट्रेट होता है और दोस्तों इसको जल डमरू मध्य हिंदी में कहते हैं। भारत और श्रीलंका के बीच में जो, जो जल डमरू मध्य है दोस्तों स्ट्रेट है वह है पाक स्ट्रेट। भारत का संवैधानिक नाम क्या है? वैसे तो दोस्तों भारत के चार नाम हैं, आर्यावर्त, जम्बूद्वीप, भारत और इंडिया। लेकिन भारत के संविधान के अनुच्छेद एक में भारत के दो नामों का उल्लेख है, इंडिया that is Bharat, यानी कि भारत और इंडिया।
भारत के पहले लोकसभा अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? दोस्तों भारत के पहले लोकसभा अध्यक्ष थे जीवी मावलंकर। और दोस्तों भारत की जो पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष थी वह थी मीरा कुमार। दोस्तों लोकसभा क्या है? हमारी संसद का निचला सदन होता है। लोकसभा संसद का निचला सदन है। भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? Chief election commissioner. भारत के पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे दोस्तों सुकुमार सेन। दोस्तों जो भारत का निर्वाचन आयोग है उसका महत्वपूर्ण कार्य है भारत में लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा और विधान परिषद के चुनाव करवाना। उसके साथ साथ भारत में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति का निर्वाचन कराना भी भारत के चुनाव आयोग का मुख्य उत्तरदायित्व है। तो दोस्तों भारत के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे दोस्तों सुकुमार सेन और वर्तमान में है राजीव कुमार। अगला प्रश्न है, भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन थे भारत के दोस्तों? दोस्तों भारत के पहले जो मुस्लिम राष्ट्रपति थे वह थे जाकिर हुसैन। जाकिर हुसैन भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति थे। और दोस्तों जाकिर हुसैन और फखरुद्दीन अली अहमद भारत के दो ऐसे राष्ट्रपति हैं जिनका दोस्तों देहांत हुआ है उनके कार्यकाल के दौरान। इसको आप याद रखिएगा। यह क्वेश्चन एग्जाम्स में कई बार घुमा कर पूछा गया है कि भारत के कौन से राष्ट्रपति हैं जिनका उनके कार्यकाल के दौरान देहांत हुआ था। तो फखरुद्दीन अली अहमद और जाकिर हुसैन। भारत का मिसाइल मैन किसे कहा जाता है? दोस्तों भारत का मिसाइल मैन किसको कहते हैं? एपीजे अब्दुल कलाम को। भारत के महान वैज्ञानिक और भारत के एकमात्र अराजनीतिक व्यक्ति जो भारत के राष्ट्रपति बने थे। 2002 से 2007 तक इनका कार्यकाल था। भारत के एकमात्र अराजनीतिक व्यक्ति जिनका राजनीति से कोई संबंध नहीं था और वह भारत के राष्ट्रपति बने थे। दोस्तों भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है दोस्तों? थार रेगिस्तान। थार रेगिस्तान कहाँ पर है दोस्तों? भारत के सबसे बड़े राज्य क्षेत्रफल की दृष्टि से जो है राजस्थान, वहाँ पर भारत का सबसे बड़ा रेगिस्तान है थार रेगिस्तान। अगला प्रश्न है, भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है दोस्तों? भारत की पर्वत सबसे ऊंची पर्वत चोटी है माउंट एवरेस्ट, जिसकी ऊंचाई है 8848 मीटर, जो कि कहाँ पर? हिमालय पर्वत में है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही उत्तर है। दोस्तों अगला प्रश्न है, भारत में वोट देने की आयु यानी कि भारत में मताधिकार की आयु क्या है? तो दोस्तों भारत में सबसे पहले जब भारत आज़ाद हुआ था तो जब पहले आम चुनाव हुए थे उन्नीस सौ बावन में, उस समय भारत के वोट देने की आयु थी, कोई भी व्यक्ति जिसकी आयु 21 वर्ष थी वह मतदान कर सकता था। लेकिन इकसठवें संविधान संशोधन के द्वारा इस आयु को घटा करके 18 वर्ष कर दिया गया। तो इस तरह से भारत में कोई भी व्यक्ति जिसकी आयु 18 वर्ष या उससे अधिक है वह मतदान कर सकता है।
भारत का पहला नागरिक कौन होता है? दोस्तों भारत का पहला नागरिक होता है राष्ट्रपति। जो भी भारत का राष्ट्रपति होता है वह भारत का पहला नागरिक होता है। इस तरह से भारत की वर्तमान में राष्ट्रपति हैं कौन? द्रौपदी मुर्मू। तो भारत की वर्तमान में भारत की पहले नागरिक हैं द्रौपदी मुर्मू। भारत की पहली भूमिगत ट्रेन कहाँ चलाई गई थी? दोस्तों भारत में पहली जो भूमिगत ट्रेन है वह कलकत्ता में चलाई गई थी और 21 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को सबसे पहली बार चलाई गई थी। अगला प्रश्न है, भारत का पहला समाचार पत्र कौन सा है? दोस्तों भारत का पहला समाचार पत्र कौन सा है? India Gazette. Very very most important question है दोस्तों, exam से पूछा गया है। भारत का पहला समाचार समाचार पत्र कौन सा है? India gazette. आप इसको याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, भारत में कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? दोस्तों कांग्रेस की जो इंडियन नेशनल कांग्रेस है उसकी स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में की गई थी और किसने किया था इसकी स्थापना? ए ओ ह्यूम ने। और दोस्तों इसके सबसे पहले जो अध्यक्ष थे वह थे डब्ल्यू सी बनर्जी। अगला प्रश्न है, भारत में पहले ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन थे? तो दोस्तों भारत के पहले ब्रिटिश गवर्नर जनरल थे कौन? Warren Hastings. Warren Hastings Bharat के सबसे पहले ब्रिटिश गवर्नर जनरल बनाए गए थे दोस्तों, इनका नाम याद रखिएगा। और भारत के पहले वायसराय थे दोस्तों कौन? Lord Canning. भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे दोस्तों? Lord Mountbatten. भारत की सबसे पवित्र नदी कौन सी है? दोस्तों भारत की सबसे पवित्र नदी है कौन सी? गंगा नदी, जो कि भारत की सबसे लंबी नदी भी है दोस्तों। सबसे लंबी नदी है गंगा नदी, 2525 किलोमीटर का प्रवाह क्षेत्र है जो भारत के पांच राज्यों से होकर के बहती है।